Hello friend, आप देख रहे हो हमारा चैनल Grow Books. तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है Unlimited Memory. इसका मतलब Apni Yadashat Ko Majboot Banaiye। इनका लेखक का नाम है Kevin Harsley. तो चलिए बुक को आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। Unlimited Memory में हम देखेंगे कि किस तरह से आप लंबी से लंबी और मुश्किल से मुश्किल चीज़ों को आसानी से याद कर सकते हैं और साथ ही लंबे समय तक उसे याद भी रख सकते हैं। यह किताब उनके लिए है जो सोचते हैं कि तेज़ याददाश्त एक पैदाइशी खूबी है जिसे बनाया नहीं जा सकता। यह बुक किसके लिए है? वे जो चीज़ों को बहुत जल्दी भूल जाते हैं, वे स्टूडेंट्स जिन्हें अपने सब्जेक्ट को याद करने या याद रखने में परेशानी होती है। हर कोई जो अपनी याददाश्त को बेहतर बनाना चाहता है। अध्याय नंबर एक, यह किताब आपको क्यों पढ़नी चाहिए? क्या आप भी चाहते हैं कि आप चीज़ों को तुरंत याद कर सकें? क्या आप भी उन स्टूडेंट में से हैं जो अपने सब्जेक्ट को अच्छे से याद नहीं कर पाते हैं और अपने याद करने के क्षमता को बढ़ाना चाहते हैं? बिल्कुल, कौन नहीं चाहेगा कि उसकी याददाश्त तेज़ हो, लेकिन सवाल यह है कि कैसे। इस किताब के ज़रिए हम इसी सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। हम देखेंगे कि किस तरह से चीज़ों को रटकर याद करने वाली उबाऊ प्रथा को तोड़कर हम याद करने को एक मज़ेदार काम बना सकते हैं। एक मेमोरी एक्सपर्ट की सलाह जिसे अपनाकर आप अपनी ज़िंदगी को पहले से मज़ेदार और आसान बना सकते हैं। इस बुक को पढ़कर आप सीखेंगे याद करने को किस तरह से मज़ेदार बनाया जा सकता है, किस तरह आप चीज़ों को लंबे समय तक अपने दिमाग में बैठा सकते हैं, शब्दों और नंबरों के साथ खेलकर आप किस तरह चीज़ों को याद कर सकते हैं। अध्याय नंबर दो, अपनी याददाश्त को तेज़ बनाने के बहुत से आसान तरीके हैं। शायद आपने यह कहावत सुना है, यह काम आसान तो है पर फिर भी मुश्किल है। एग्जाम्पल के लिए, रोज़ सुबह उठकर एक सेब खाने से आपको डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेब खाना बहुत आसान काम है, लेकिन फिर भी हम में से बहुत से लोग नहीं खाते। ठीक इसी तरह याददाश्त मजबूत करने के तरीके आसान हैं, लेकिन इन तरीकों को अपनाना मुश्किल हो सकता है। तो आखिर हम क्या करें कि यह काम हमारे लिए आसान हो जाए? इसके लिए आपको एक वजह की तलाश करनी होगी। आपको खुद से यह सवाल करना होगा कि आप अपनी याददाश्त को कैसे तेज़ करना चाहते हैं।
और किस तरह से आप ऐसा करके अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। आपको क्यों की शक्ति का इस्तेमाल करना होगा। सबसे पहले आप अपने दिमाग को एक जगह पर लगाना सीखिए। जब आप एक साथ दो काम करते हैं तो आप उनमें से एक भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं। ऐसा हम नहीं कह रहे, एक रिसर्च से इस बात का खुलासा हुआ है कि एक साथ दो काम करने पर हम उस काम को 50% कम अच्छे से कर पाते हैं और इसमें गलतियाँ 50% ज़्यादा करते हैं। इसलिए आपसे काम करते वक्त आपको मोबाइल, टीवी, मैगजीन के साथ हर उस चीज़ को खुद से दूर रखना होगा जो आपका ध्यान भटकाती है। यह तरीका आसान है, लेकिन इसे अपनाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा आप पीआईसी के नियम को अपनाकर अपने काम को आसान बना सकते हैं। इस नियम के हिसाब से सबसे पहले आपको एक पर्पस यानी एक वजह खोजनी होगी, फिर आपको उस काम के लिए इंटरेस्ट पैदा करना होगा और फिर उस काम के लिए क्यूरियसी और फिर उस काम के लिए क्यूरियस यानी जिज्ञासा को जगाना होगा। आप खुद से सवाल कीजिए, मैं यह काम क्यों कर रहा हूँ? यह काम मेरे लिए क्यों ज़रूरी है? इस काम को कर लेने के बाद मेरी ज़िंदगी कैसे बदल जाएगी? इस तरह के सवाल आपको क्यों का जवाब दे सकते हैं। अध्याय नंबर तीन, याद करने के तरीके को मज़ेदार बनाया जा सकता है। एक बार क्लास में टीचर ने बच्चों से कहा, आस अस इनेशन की स्पेलिंग पूछी। बहुत से बच्चों ने गलत जवाब दिया। फिर टीचर ने बच्चों से कहा, इसे इस तरह से याद कर लो, खच्चर यानी आस के ऊपर एक और खच्चर यानी आस, उस खच्चर के ऊपर में आई और मेरे ऊपर सारा देश यानी नेशन। खच्चर प्लस खच्चर प्लस मैं प्लस देश। इसका मतलब आप इस तरीके से जल्दी याद कर सकते हैं। हमारे वेदों में यह बात कहीं नहीं लिखी गई है कि उसमें लिखे गए श्लोकों को याद करते वक्त हम अपना सिर किताब पर पीटते रहे। इसका मतलब यह है कि हम अपने कल्पना करने की क्षमता का इस्तेमाल कर मुश्किल चीज़ों को कुछ इस तरह का मज़ेदार रूप दे सकते हैं जिससे वह हमारे दिमाग में हमेशा के लिए बैठ जाए। इसके लिए आप एस ई ई नाम के नियम का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए इसे समझने की कोशिश करें। एस एस का मतलब है सेंस, यानी कि हमारे शरीर के वो भाग जहाँ से जानकारी हमारे दिमाग तक जाती है। आँख, कान, नाक, त्वचा और जीभ। अब अगर आपको एक नया शब्द याद करना है तो आप यह सोचिए कि वो चीज़ दिखती कैसी है, उसकी सुगंध कैसी है, वो खाने में कैसी लगेगी, सूंघने में कैसी लगेगी और उसे छूने का एहसास क्या है। इस तरह से आप अपने सभी सेंस का इस्तेमाल कर उस चीज़ का नाम बेहतर तरीके से याद कर सकते हैं। ई का मतलब एक्स जनरेशन, यानी किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा कर बताना या सोचना। अगर आपको रिनकोरियस का नाम याद करने में दिक्कत हो रही है तो आप यह सोचिए कि आप एक रानी रहीनो नाम के गेंडे के साथ बैठकर शेरों को देख रहे हैं। ई का मतलब एंजॉयज, यानी अपनी कल्पना में कुछ एक्शन या कुछ मज़ेदार चीज़ डाल दीजिए। आप यह सोचिए कि रानी नाम का एक गेंडा अपने गर्दन पर टैटू बना रहा है और आप शेरों को देख रहे हैं। इस तरह से आप चीज़ों को मज़ेदार मज़ेदार तरीक़ों से याद कर सकते हैं। इस काम के शुरुआत में आपको थोड़ा सोचना होगा, लेकिन समय के साथ यह आपके लिए आसान हो जाएगा। अध्याय नंबर चार, जानकारी को अलग अलग हिस्सों में बांट दीजिए जिससे आप उन्हें अच्छे से याद कर सकें। इस सबक में दिए गए तरीकों का इस्तेमाल इस्तेमाल लेखक ने दस हज़ार अंक याद करने के लिए किया था। आइए इसे समझने की कोशिश करें। इस तरीके का नाम रूट मेथड है और इसका मेथ और इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको सबसे पहले एक ऐसी जगह के बारे में सोचना होगा जिसके हर कोने से आप परिचित हैं। या कोई भी जगह हो सकती है, या आपका घर, आपका ऑफिस या आपका कमरा भी हो सकता है। मान लीजिए कि आप अपने घर के हर कोने से वाकिफ़ हैं। अब अगर आपको एक लंबा चैप्टर याद करना है तो आप अपने घर के एक कोने से चलना शुरू कीजिए और जैसे जैसे आप अलग अलग कमरे या अलग अलग जगह से गुजरे, हर जगह पर उस चैप्टर के टॉपिक का नाम या फिर उस टॉपिक की एक ज़रूरी लाइन लिख दीजिए। यह काम आपको अपने दिमाग में ही करना है। मान लीजिए कि आपको यह लाइन याद करनी है, गर्मियों की छुट्टियाँ में मैं अपने परिवार के साथ घूमने गया था और मैंने वहाँ पर गेंडे देखे। इस लाइन को याद करने के लिए आप सबसे पहले अपने हॉल से गुजरना शुरू कीजिए और अपने हॉल की दीवार पर एक फ़ोटो लगा दीजिए जिसमें आप अपने परिवार के साथ आग की बारिश में खड़े हैं। फिर आप आगे बढ़िए और सामने वाले कमरे में उस रानी नाम के गेंडे को रस्सी से बांध दीजिए जिसके साथ आप शेरों को देख रहे थे। इस तरह से आप ऊपर दी गई लाइन को याद रख सकते हैं। इस तरीके का इस्तेमाल आप एक लिस्ट में लिखी गई चीज़ों को याद रखने के लिए भी कर सकते हैं।
अगर आपको घर के बहुत से सामान खरीदने हैं तो आप यह सोचिए कि उन चीज़ों को खरीदने के बाद आप उन्हें अपने घर के किस कोने में रख-, रखेंगे। फिर अपने घर के एक हिस्से से चलना शुरू कीजिए और एक एक सामान का नाम आपके दिमाग में अपने आप आता रहेगा। अध्याय नंबर पाँच, नंबर और डेट को याद करने के लिए शब्दों का इस्तेमाल कीजिए। हम हर एक नंबर को एक अक्षर के जरिए दिखा सकते हैं। सबसे पहले आपको इन्हें याद करने की कोशिश कीजिए। जीरो, जब एक गाड़ी का ब्रेक लगता है तो उसके टायर से चचा चचा की आवाज़ आती है। इस आवाज़ को हम एस, सी या जेड के जरिए दिखा सकते हैं। एक देखने में आई की तरह लगता है। दो, इसे अगर आप धक्का देकर गिरा दें तो यह एन बन जाएगा। तीन, इसे धक्का देकर गिराने पर यह एम, एम की तरह दिखेगा। सिक्स, सिक्स सुनने में एस एच की आवाज़ आती है। नौ, नौ को अगर आप उल्टा, उल्टा दे तो यह बी बन जाएगा या फिर इसे घुमा देने से यह पी बन जाएगा। ठीक इसी तरह आप दूसरे नंबरों को भी अक्षर का रूप दे सकते हैं। अब अगर आपको याद करनी है कि नील आर्मस्ट्रांग ने चांद पर कदम उन्नीस सौ उनहत्तर में रखा था, तो इसे आप कुछ इस तरह से याद कर सकते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में आप बस नौ सौ उनहत्तर को याद रखिए। नौ सौ उनहत्तर को आप बी एस एच पी लिख सकते हैं। बी एस एच पी को आप B I S H O P बना लीजिए, जिसका मतलब पादरी होता है। अब आप सोचिए कि यह एक पादरी आर्मस्ट्रांग के साथ चांद पर नाच रहा है। इस तरह से आप इस डेट को याद रख सकते हैं। इस तरीके का पूरी तरह से इस्तेमाल करने के लिए आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी होगी, इसलिए आप खुद से सभी नंबरों को एक एक अक्षर का रूप दीजिए और अलग-अलग डेट या नंबरों को शब्दों में बदलकर और एस ई ई नियम का इस्तेमाल करके आप यह तरीका अपना सकते हैं। अध्याय नंबर छः, चार यानी सी का इस्तेमाल कर आप अपने साथियों का नाम अच्छे से और हमेशा के लिए याद रख सकते हैं। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप अपने किसी दोस्त से बहुत समय बाद मिल रहे हो और आपको उनका नाम न याद आ रहा हो? क्या आपको लोगों के नाम याद रखने में या याद करने में समस्या होती है? आइए देखें कि इस समस्या को हम चार यानी कि सी की मदद से कैसे सुलझा सकते हैं। सी का मतलब होता है कॉन्सेंट्रेट। सबसे पहले ध्यान लगाइए कि उस व्यक्ति का नाम क्या है और उसका नाम सुनने पर आपके दिमाग में कौन सा चित्र बन जाता है। एग्जाम्पल के लिए, अगर आपके दोस्त का नाम दीपक है तो आप अपने दिमाग में एक दिया बना लीजिए। अगर उसका नाम संगम है तो आप गंगा यमुना के मिलने की जगह का चित्र अपने दिमाग में बनाइए।
उसके बाद आता है कनेक्ट। एक बार आपने उसके नाम का मतलब बनाकर उसका चित्र अपने दिमाग में बैठा लिया तो अब आप उस व्यक्ति को उस चीज़ के साथ जोड़ दीजिए। आप सोचिए कि दीपक दिए की आग में जल रहा है और संगम संगम पर जाकर नहा रहा है। इस तरह से जब आप दीपक को देखेंगे तो आपके दिमाग में चित्र बन जाएगा कि वो दिए कि वो दिए की आग में जल रहा है और दिए से आपका उसका नाम दीपक याद आ जाएगा। कंपैरिजन क्या हो अगर आप दो दीपक या दो संगम हो जानते हैं। इस समस्या से निपटने के लिए आप उन दोनों की तुलना कर सकते हैं। आप यह सोचिए कि आप जिस नए दीपक से मिले हैं वह पुराने वालों से किस तरह से अलग है, या फिर आप उनकी किसी और खूबी का इस्तेमाल करके एक नया चित्र अपने दिमाग में बना सकते हैं। कंटिन्यूअस यूज, नाम याद करने के लिए आप चाहे किसी भी तरीके का इस्तेमाल करते हो, आप उसका इस्तेमाल हमेशा करते रहिए। इससे आप अपने फेसबुक के दोस्तों का नाम याद रख सकते हैं या फिर अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट के लोगों का नाम भी याद रख सकते हैं। अध्याय नंबर सात, हर जानकारी के बारे में समय समय पर सोचकर उसे हमेशा के लिए याद रखा जा सकता है। अगर आप क्लास बारह तक पढ़े लिखे हैं तो आपको यह ज़रूर पता होना चाहिए कि हाइसेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है। क्या आपको याद नहीं, क्या आपको नहीं याद आप रहा कि आपने इन शब्दों का नाम भी सुना नहीं होगा? कोई बात नहीं, आपकी तरह बहुत से लोग स्कूल में पढ़ी गई बातों को भूल जाते हैं, लेकिन अगर आप पढ़ा हुआ भूल जाएंगे तो आपके पढ़ने का फ़ायदा क्या हुआ। इसलिए जानकारी को याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी से आपके पढ़ने का फ़ायदा आपको मिल सकता है। लेकिन फिर से हम उसी सवाल का सामना करना पड़ता है, कैसे? जब हम किसी चीज़ को दूसरी बार पढ़ते हैं तो उसका असर हमारे दिमाग पर ज़्यादा होता है। यानी कि अगर हम किसी जानवर को समय समय पर दोहराते रहे तो एक वक्त ऐसा आएगा कि वह जानकारी आपके दिमाग में हमेशा के लिए बस जाएगी। इसलिए किसी चीज़ को जानने के बाद आप उसे एक दिन पर दोहराइए, फिर तीन दिन पर, फिर एक हफ्ते पर, फिर एक महीने और तीन महीने पर। इस तरह से वो जानकारी आपके दिमाग में हमेशा रह जाएगी। चीज़ों चीज़ों को याद करने के लिए आप इस किताब में दिए गए तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। एस ई ई नियम का इस्तेमाल कर आप चीज़ों के अजीब पिक्चर बनाकर उसे याद रख सकते हैं। क्या आपको अस असानेशन की स्पेलिंग याद है? बिल्कुल याद होगी। किसी भी काम को करने के लिए प्रेरणा की ज़रूरत होती है। आप अगर उस काम के फ़ायदों के बारे में सोचें तो आपको प्रेरणा मिल जाएगी। यह सभी काम आसान है, लेकिन इसे आदत बनाने के लिए आपको इसे हर रोज़ प्रैक्टिस करना होगा। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो हाइसेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की तरह आप इस किताब की जानकारी को भी एक हफ्ते में भूल जाएंगे। कुल मिलाकर किसी भी चीज़ को देखते ही याद कर लेना एक खूबी मानी जाती है और जिसके पास यह खूबी है वो बुद्धिमान माना जाता है। लेकिन कुछ आसान से तरीकों का इस्तेमाल कर हम में से हर कोई बुद्धिमान बन सकता है। फेसबुक से अपना ध्यान हटाए। अगर आप सोशल मीडिया से अपना ध्यान हटाकर अब में रहना सीखेंगे तो आप पाएंगे कि आप पहले से अच्छे से अपना ध्यान किसी काम पर लगा पा रहे हैं। इसके साथ ही आपने जो याददाश्त तेज़ करने के तरीके सीखे हैं, आप उनकी प्रैक्टिस करने के लिए कुछ समय भी निकाल लेंगे।